A very good evening and Om Shanti to all of you. आज हम आपके साथ Support Material में से chapter number five Arithmetic Progression start करेंगे। तो फटाफट आप वीडियो को अपने फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर कर दें और मुझे बता दें, कोई भी एक बच्चा बता दे ऑडियो वीडियो दोनों क्लियर हैं या नहीं। तो स्टार्ट किया जाए। देखिए question number one, Jashan Singh, question number one बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। Find fifth term of AP, AP का पांचवा टर्म बताना है और एनथ टर्म हमें दिया हुआ है। इस तरह के क्वेश्चन के अंदर आपको डायरेक्ट एन की जगह पर रिक्वायर्ड टर्म सब्स्टिट्यूट करनी होती है। तो क्वेश्चन कह रहा है फिफ्थ टर्म बताओ, तो जशन इसके अंदर एन को फाइव पुट कर दो, थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव करो, माइनस फाइव कर दो, तो बन जाएगा फिफ्टीन माइनस फाइव यानी कि टेन। देखो कितना इजी क्वेश्चन है, है ना। अनिल हेलो, कैसे हैं आप? क्वेश्चन नंबर टू कहता है सम बताइए फर्स्ट टेन इवन नंबर्स का। फर्स्ट टेन इवन नंबर्स का सम बताना है। तो आप यहाँ पे इसको लिखिए एपी। देखिए ध्यान से देखिए, क्वेश्चन बहुत ही इजी है। AP is equal to first ten even numbers. सबसे पहला इवन नंबर कौन सा होता है अंशु? तो सबसे पहला इवन नंबर हमारा होता है टू, टू के बाद फोर, फोर के बाद सिक्स। इसी तरह ये कहानी चलती रहेगी और कब तक चलती रहेगी, जब तक आप टेंथ इवन नंबर पे ना पहुंच जाओ। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं हमें कहाँ तक जाना है, ये टेन टर्म्स तक जाना है, ठीक है। टेन टर्म्स तक जाने का मतलब है आपके एन की वैल्यू टेन है। आप लिख सकते हैं आपके एपी की स्टार्टिंग टू से हो रही है, so A is equal to two, ठीक है जी। नंदिनी कैसे हैं आप? फिर आप यहाँ पे लिखिए D is equal to what is the common difference, तो कॉमन डिफरेंस फाइंड कर लेंगे, four minus two, four minus two which means two, right. अब आप यहाँ पे एस एन का फॉर्मूला अप्लाई करें, S N is equal to N divided by two multiply by two A plus N minus one multiply by D, right. अब आपको एन ए और डी की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी है और आंसर आपके सामने आ जाएगा, है ना। मानसी जी देखो यहाँ पे एन की जगह पे लिखना है ten by two, so ten by two multiply two multiply by A की जगह पे टू प्लस यह आएगा अपने पास ten minus one multiply common difference two, ठीक है जी। ये आपके पास बनेगा ten by two multiply two को टू से मल्टीप्लाई करेंगे फोर, टेन में से वन माइनस करेंगे नाइन, नाइन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे एटीन, और फोर में जब एटीन प्लस करेंगे तो आपके पास से वैल्यू बनेगी twenty two, so ten multiply twenty two divided by two, आप कह सकते हैं आपका आंसर बन जाएगा टेन मल्टीप्लाई इलेवन यानी कि वन हंड्रेड टेन। बताइए आपका कोई डाउट इसके अंदर? अक्षय जी का भी आंसर सही है। अब देखो क्योंकि ये वाला क्वेश्चन एक नंबर में आएगा अपने पेपर में, तो इस क्वेश्चन को करने का एक छोटा सा शॉर्टकट होता है।
ठीक है जी। और वो शॉर्टकट ये कहता है कि आपको अगर इवन नंबर्स का एस एन फाइंड करना है तो वो होता है n multiply by n plus one. हमारे इस क्वेश्चन के अंदर एन की वैल्यू थी टेन, तो आपको बस ये करना था इसके साथ ten multiply ten plus one. ये आप अपने मन मन में कर सकते हैं, मुझे आपको समझाना है इसलिए मुझे लिखना पड़ रहा है। तो आपके पास वैल्यू बन जाती ten multiply eleven which is equal to one hundred ten. एकदम डायरेक्ट आंसर आता आपके सामने, राइट। अगर आपको ये शॉर्टकट समझ आया तो मुझे फटाफट से येस और नो लिखकर बताएं। एक और एग्जाम्पल से इसको समझते हैं, राइट। मैंने आपको क्वेश्चन दिया कि आप मुझे बताइए ट्वेंटी फर्स्ट इवन नंबर्स का सम कितना होगा, फर्स्ट इवन नंबर्स का सम। तो इसका मतलब आपके एन की वैल्यू ट्वेंटी है, तो आपका जो सम बनेगा वो बनेगा twenty multiply twenty plus one, twenty multiply twenty plus one यानी कि ट्वेंटी वन। आप इसको मल्टीप्लाई कर लें, फोर जीरो टू आपका आंसर, ठीक है जी। ओके स्वस्तिक, आप समझ गए बात को, एकदम इजी, वेरी वेरी सिंपल। तो अगर दो नंबर में आएगा तो आप ये लेफ्ट वाला पूरा पोर्शन लिख के दिखा देना, ठीक है। और अगर एक नंबर में आएगा तो आप इस तरह का शॉर्टकट अप्लाई कर देना और शॉर्टकट के अंदर ही अपनी कॉपी में नोट कर लेना कि इसका फॉर्मूला रहता है n multiply n plus one. Okay चलिए, very good. Question number three कहता है ओड नंबर्स की एन टर्म बताओ। देखो कितना इजी क्वेश्चन है। पहले आप यहाँ पे लिखो AP, AP is equal to odd number की स्टार्टिंग वन से होती है, सो यहाँ पे लिखेंगे वन, वन के बाद थ्री, थ्री के बाद फाइव, इसी तरह कहानी चलती जा रही है। हमें बताना है इसकी एन टर्म कब आएगी, है ना भाई। तो हमें फाइंड करना है ए एन। ए एन का फॉर्मूला होता है a plus n minus one multiply d. अब आप लोग मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि ए और डी की वैल्यू क्या है। कम ऑन एवरीवन, फटाफट से बताएंगे ए और डी की वैल्यू क्या है। एवरीबडी फटाफट से बताएं सभी बच्चे। तो आप सब आंसर लिख रहे होंगे कि सर देखो ए की वैल्यू वन है क्योंकि ए पी वन से स्टार्ट हो रहा है, और आप यहाँ पे सर डी लिख दो three minus one which is equal to two. Very good Jashan, very good Swastik, Nandini, very good, बहुत बढ़िया। तो वैल्यू पुट करो यहाँ पे वन प्लस में n minus one multiply common difference two, यानी कि आप इसको लिख सकते हैं वन प्लस में two n minus two. Basically आपके पास वैल्यू बन जाएगी टू एन माइनस वन। क्या आपको यहाँ पे कोई डाउट है? वेरी वेरी सिंपल है ना। भविन जी आपको यहाँ तक कोई डाउट है? अनमोल का भी आंसर आ गया, very good Anmol, very good भाई, वेरी गुड। रक्षित ने तो पूरा कंप्लीट आंसर फाइंड कर लिया, वेरी गुड रक्षित, बहुत बढ़िया। तो क्वेश्चन नंबर फोर कहता है सम बताइए फर्स्ट एन नेचुरल नंबर्स का, ठीक है। इसके अंदर इवन या ऑड नहीं लिखा हुआ, फर्स्ट एन नेचुरल नंबर्स का सम बताना है। तो देखो पहले यहाँ पे बनाते हैं AP. What is the AP? Natural numbers लिखने हैं आपको। सो वन, वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, ये कहानी चलती रहेगी जब तक आपके पास एन ना आ जाए, ठीक है। आप मेरी बात समझ पा रहे हैं, right? Okay, very very good. तो आप यहाँ पे लिखिए आपके फर्स्ट टर्म की वैल्यू वन है, आपके कॉमन डिफरेंस की वैल्यू भी टू माइनस वन यानी कि वन है, और इसके अंदर अगर हम नंबर ऑफ टर्म्स की बात करें कौन बताएगा मुझे नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है? तो नंबर ऑफ टर्म्स इसके अंदर हमारे पास है एन। साक्षी जी कह रहे हैं सर स्टैंडर्ड मैथ्स का सैंपल पेपर सॉल्व करवाएं। Sakshi we already solve the sample paper of standard maths, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करें, आप डिस्क्रिप्शन में चेक करें, वहां पे कंप्लीट सैंपल पेपर लिखा होगा, वहां पे टैप करें, वो पूरी प्लेलिस्ट आपके सामने आएगी, आपको बेसिक भी मिल जाएगा, स्टैंडर्ड भी मिल जाएगा। ओके, और कोई डाउट किसी को? चलिए इसको आगे सॉल्व करते हैं। अब तो हमें फाइंड करना है एस एन। एस एन का फॉर्मूला होता है n divided by two into में two a plus n minus one multiply d, है ना। देखो एन की जगह पे तो एन रहेगा, ए की जगह पे वन लिखेंगे, टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे two plus n minus one. Common difference की वैल्यू अपने पास कितनी है? कॉमन डिफरेंस की वैल्यू अपने पास वन है। ओके, तो आपके पास अब यह आंसर आएगा यहाँ पे n by two multiply by two, sorry two n नहीं आएगा, ये टू आएगा, टू प्लस में एन माइनस वन, टू और माइनस वन को सोल्व करूंगा तो मेरे पास ये वैल्यू बन जाएगी एन प्लस वन। तो यही हमारा आंसर होता है, n multiply n plus one by two, this is the answer. Okay, n multiply n plus one by two, this is the answer. बेटा इनको मल्टीप्लाई नहीं करना नंदनी और रक्षित, इसको इसी तरह से नोट करते हैं, ठीक है। एन एन स्क्वायर ऐसे करके नहीं लिखना आपको, जस्ट इसी तरह से नोट करके छोड़ दो, है ना। चलिए मानसी जी का भी आंसर आ गया, very good. Now we are going to fifth question. आपको फर्स्ट इवन नंबर्स का सम बताना है, मैंने आपको अभी अभी सॉल्व करवाया। तो फर्स्ट इवन नंबर्स का सम कैसे निकलेगा? N multiply by n plus one निकलेगा। मैंने आपको अभी बताया ना क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर वन में, तो सिंपल आंसर आ गया, है ना। ओके अनमोल, राइट। अनमोल जी अभी आप साथ साथ पढ़िए, मुझे बताइए जहाँ डाउट आएगा मैं आपका सोल्व कर दूंगा, कोई दिक्कत तकलीफ ही नहीं है। ओके वेदांत, चलिए आगे बढ़ेंगे question number six. Question number six के अंदर हमें एनथ टर्म बतानी है। एनथ टर्म का मतलब है आपको इसके अंदर ए एन बताना है। अनमोल तुम यहाँ पे ध्यान से देखो, हमें ए एन बताना है। ए एन बताने के लिए अपने को दो वैल्यू मांगती, कौन कौन सी? एक तो ए चाहिए और एक डी चाहिए। तो आप देखो आपके एपी की स्टार्टिंग हो रही है माइनस टेन से, तो you can say A is equal to minus ten. उसके बाद आपको डी चाहिए, तो यहाँ पे डी निकालना बहुत इंपॉर्टेंट है। फटाफट से मुझे आप बताइए इसका डी कितना आएगा, फटाफट से। कुलविंदर जी गुड आफ्टरनून, कैसे हैं आप? वेदांत बेटा आपको हम नहीं भूले हैं, हम जानते हैं आपको। वेदांत फटाफट से इसका कॉमन डिफरेंस बताओ। जशन जी कह रहे हैं माइनस फाइव आएगा, देखते हैं जशन, देखो यहाँ पर आपको सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को माइनस करना है।
तो माइनस फिफ्टीन में से माइनस करना है फर्स्ट टर्म, और यहाँ पे देखो फर्स्ट टर्म भी माइनस टेन है, तो अब आपको यहाँ पे माइनस टेन ब्रैकेट में लिखना है। बहुत सारे बच्चे इसको ऐसे लिख देते हैं माइनस फिफ्टीन माइनस टेन, गलत हो जाएगा आंसर। अगर इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस ट्वेंटी फाइव बनेगा, जो कि कॉमन डिफरेंस नहीं है, जो गलत है। इसको सॉल्व करने पे कॉमन डिफरेंस आएगा माइनस फिफ्टीन प्लस टेन, जो आप सब आंसर दे रहे हैं माइनस फाइव, है ना। ओके मोना जी, मैंने आपको नहीं पहचाना बेटा, इसमें एपी गलत है, बिल्कुल सही कह रहे हैं रक्षित, एकदम सही कह रहा है। इस माइनस टू की जगह पे इरेज करके आप यहाँ पे लिख दो माइनस ट्वेंटी, ठीक है, यहाँ पे माइनस ट्वेंटी आएगा। ओके चलिए इसको आगे सोल्व करते हैं। आप यहाँ पे लिखेंगे a n is equal to a plus n minus one multiply d, which is equal to minus ten plus में n minus one multiply minus five, या आपके पास बनेगा minus ten minus five n plus five, यानी कि आप कह सकते हैं आपका आंसर आएगा minus five n minus five. इसमें से आप चाहो तो माइनस फाइव कॉमन ले लो, चाहो तो आप इसको इतना ही छोड़ दो। आपके जब बोर्ड एग्जाम में आंसर लिखा होगा तो वो इतना ही लिखा होगा, तो इसको इतना ही लिख देते हैं। ओके, जैसा कि आप सबका आंसर आ रहा है। अच्छा, ये आयुष कश्यप हैं, अच्छा आयुष भाई दूसरी आईडी से आए हुए हैं, वेरी गुड। चलिए देखिए, this is very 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 important question, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। हमें इसके अंदर जस्ट कॉमन डिफरेंस बताना है अनमोल। देखो कैसे करेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे common difference is equal to second term minus first term, यानी कि A two minus A one. ठीक है, आप लिखो ए टू क्या है, what is the A two, तो ए टू है four multiply by two upon nine, इसमें से माइनस करना है four multiply one upon nine. ठीक है, आप देखो इसको मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर में कन्वर्ट ना करो, आप ऐसे लिख दो इसको फोर प्लस में two by nine minus bracket में लिखो यहाँ पे फोर प्लस में वन बाय नाइन, है ना। देखो बहुत ही इजी तरीका है ये, ये बन जाएगा फोर प्लस में टू बाय नाइन, जब माइनस अंदर शिफ्ट करेंगे तो माइनस फोर और minus one by nine, four और फोर कैंसिल हुआ, आपके पास आंसर आया वन बाय नाइन। क्या आप बात समझ गए? क्या आप सबने आंसर ऐसे ही निकाला था? वन बाय नाइन आपका आंसर सबका सही आ रहा है, लेकिन आपने ऐसे ही सोल्व किया था इसको, है ना। इसको मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर में कन्वर्ट मत करना, जस्ट इसी तरह से सोल्व कर देना, right. Okay very good Swastik, बहुत बढ़िया। नाउ क्वेश्चन नंबर एट कहता है कि कॉमन डिफरेंस बताओ अगर एनथ टर्म की वैल्यू ये है, this is the nth term. तो देखो इस क्वेश्चन का डायरेक्ट शॉर्टकट होता है, पहले हम आपके साथ इसका एक बेसिक मेथड डिस्कस करते हैं, ठीक है। अनमोल आपने मिक्स फ्रैक्शन में करा, मिक्स फ्रैक्शन में करने के बाद भी आपको ये वाला समझ आ गया तो बहुत अच्छी बात है, वरना आप मिक्स फ्रैक्शन से करिए, ठीक है।
चलिए देखिए कॉमन डिफरेंस, सबसे पहले बेसिक मेथड अप्लाई करने जा रहे हैं। A n is equal to three n plus seven. आप इसके अंदर सबसे पहले एन को वन पुट कर दो तो आपके पास ये आएगा a one is equal to three plus seven, three plus seven यानी कि टेन। फिर आप इसके अंदर एन को टू पुट कर दो, जब आप एन को टू पुट करोगे तो बन जाएगा a two. So a two equal to three multiply two plus seven, three into two six, six plus seven करेंगे तो अपने पास वैल्यू बन जाएगी थर्टीन। अब आप यहाँ पे कॉमन डिफरेंस निकालो a two minus a one, इसको माइनस करेंगे तो आ जाएगा अपने पास thirteen minus ten which is equal to three. ठीक है भाई। अब इसका शॉर्टकट क्या कहता है, शॉर्टकट ये कहता है आपका कॉमन डिफरेंस डी की वैल्यू रहती है कोफिशिएंट ऑफ एन। तो आप मुझे बता सकते हैं कोफिशिएंट ऑफ एन क्या है, ये अपनी कॉपी में नोट कर लेना आप लोग। देखो यहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ एन है यहाँ पे थ्री, तो हम लिख सकते हैं direct d is equal to three. तो तीन नंबर में आप, सॉरी एक नंबर में आप डायरेक्ट ऐसे लिख सकते हैं, और अगर दो नंबर का क्वेश्चन आए तो आप इसको इस तरह से सोल्व करके दिखा सकते हैं। आप मुझे थम्स अप करके बताएं दोनों चीजें समझ आ गई आपको? वेरी गुड, आंसर सबका आ रहा है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। लेकिन आपको जो मैं समझाना चाहता हूँ वो समझ आ गया, दोनों मेथड समझ आ गए आपको, बेसिक वाला भी और शॉर्टकट वाला भी। ठीक है, शॉर्टकट क्या कहता है, बस आपको कोफिशिएंट चाहिए एन का, you need just coefficient, right. चलिए अब देखो भाई मैंने आपको दो शॉर्टकट बताए, तो फटाफट से आज हमारा ट्वेंटी लाइक्स का एम पूरा करवा दो क्लास फिनिश होने से पहले, करवा दोगे फटाफट से ट्वेंटी एम्स का लाइक, फटाफट से ट्वेंटी लाइक्स हो जाने चाहिए, है ना। अभी और भी आगे इस तरह के शॉर्टकट बताऊंगा, चिंता मत करो, है ना। चलो वेरी गुड, आपको समझ आ गया, सबका थम्स अप आ गया, very good. Question number nine, question number nine कहता है आप बताइए A eight minus A four क्या होगा। ए एट और ए फोर को माइनस करेंगे तो क्या आएगा वो हमें बताना है। तो हम यहाँ पे पहले नोट कर देते हैं, ये है ए एट और ये है ए फोर। आप मुझे बताओ क्या मैं ए एट को ए प्लस में सेवन डी लिख सकता हूँ और माइनस लगा के ब्रैकेट में ए प्लस में थ्री डी। फिर आप इसको लिखोगे ए प्लस में seven d minus a minus three d, right. A और ए कैंसिल, आपके पास आंसर बना फोर डी। अब आपको जस्ट डी की वैल्यू चाहिए, यू नीड ओनली डी। तो यहाँ पे डी फाइंड कर लेते हैं, d is equal to nine minus four which is simply five. तो यहाँ पे पुट कर दो, फोर मल्टीप्लाई फाइव, आपका आंसर आ गया two zero twenty. Very very simple, बहुत ही ज्यादा सिंपल, हलवा क्वेश्चन एकदम। ट्वेंटी इसका आंसर है ना। Very good, very very good, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर टेन पर। ए सिक्सटीन की वैल्यू बतानी है हमें, what is the value of A sixteen. तो हम लिख सकते हैं ए सिक्सटीन की वैल्यू बनेगी ए प्लस में fifteen d, right, a plus fifteen d.
यहाँ पे नोट कर लेते हैं, हमारे ए की वैल्यू है माइनस टेन और अगर हम डी निकालेंगे तो बन जाएगा माइनस ट्वेल्व, माइनस करेंगे इसके अंदर माइनस का टेन, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, साइन ध्यान रखने हैं आपको। तो यहाँ पे आपके पास आंसर आएगा माइनस टू। यहाँ पे पुट कर दो, ए की जगह पर आपके पास है माइनस टेन, माइनस टेन में प्लस करो फिफ्टीन मल्टीप्लाई माइनस टू, ये बनेगा माइनस थर्टी, माइनस थर्टी में माइनस टेन करेंगे यानी कि minus forty. Very very simple, right, okay. चलिए very good very good, thank you Vedant, thank you bro. चलिए आगे बढ़ते हैं, question number eleven. Question number eleven कहता है आप इसके अंदर के की वैल्यू बताइए। आप लोग जानते हैं जब तीन टर्म्स ए बी और सी ए पी में होती हैं तो आप इन तीन टर्म्स में से एक रिलेशन लिख सकते हैं, b is equal to A plus C by two. क्या आप ये बात जानते हैं b is equal to A plus C by two होता है? Come on tell me. Very good, बहुत बढ़िया। तो आप यहाँ पे देखिए b का मतलब है k minus two, so k minus two is equal to A का मतलब है थ्री और c का मतलब है फाइव, इसको डिवाइड करो टू से। आप लिखोगे k minus two is equal to five plus three eight, eight को टू से डिवाइड करेंगे फोर, यानी कि आपके k का आंसर आ गया सिक्स। देखो कितना सिंपल हो गया, बस आपको ये वैल्यू पता होनी चाहिए, आप इसको अपनी कॉपी में नोट कर लेना, ठीक है। कुलविंदर जी का आंसर आ गया। यश आप थोड़े से लेट हो गए, कैसे हैं आप? आंसर आपने एकदम सही दिया है, k is equal to six, right, okay. चलिए आगे बढ़ेंगे अब question number twelve. Question number twelve कहता है p की वैल्यू बताओ। जैसे मैंने अभी करा था वैसे ही सॉल्व करेंगे। तीन टर्म्स हैं, एक है इसके अंदर फोर बाय फाइव, एक है इसके अंदर p और एक है इसके अंदर टू। तो हम लिखेंगे इसके अंदर p is equal to four by five plus में टू डिवाइडेड बाय टू। एकदम डायरेक्ट आंसर निकल के आएगा। आप लिख सकते हैं p is equal to four by five में टू प्लस करना है तो फाइव को टू से एलसीएम ले लेंगे, टेन बन जाएगा। टेन में फोर्टीन प्लस करेंगे, सॉरी फोर प्लस करेंगे तो बन जाएगा fourteen by five. Fourteen five, fourteen by five के डिनोमिनेटर में आएगा टू बाय वन। इसको जब सोल्व करेंगे तो बनेगा फोर्टीन बाय फाइव इंटू में वन बाय टू। आप लिख सकते हैं which is equal to seven by five. आपका आंसर सही है सबका। कुलविंदर जी आपका आंसर गलत है, आप देख लें आपने कहाँ पे मिस्टेक करी है। आंसर आएगा इसका सेवन बाय फाइव। राहुल कह रहे हैं सर अगेन, राहुल बहुत ही इजी है, A plus B plus C, अगर A B C A P में है तो आप उसके अंदर बी को लिख सकते हो A plus C by two. तो हमने जस्ट इसके अंदर वैल्यूज पुट करी, हमारा आंसर आ गया। और ध्यान रखिएगा इसके अंदर इसको डिवाइड मत करना, इतना ही लिखना है बस, ठीक है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया।
नाउ क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इसमें लिखा हुआ है एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, फिलिंग द ब्लैंक्स करने हैं हमें। तो देखो ये जो फर्स्ट वाला पार्ट है इसका, ये वाला तो आप सिंपली फाइंड कर लेंगे ना, मुझे बताइए इसका आंसर कितना आएगा। मैंने आपको अभी इस तरह के क्वेश्चन कराए, बताइए फटाफट। कुलविंदर, आयुष, फटाफट इसका आंसर बताओ क्या बनेगा। देखो कैसे फाइंड करेंगे इसके अंदर जो मिडल टर्म है, मिडल टर्म मान लेते हैं एक्स है, हम इसके अंदर ए पार्ट सोल्व कर रहे हैं। ए पार्ट बनेगा x is equal to two plus में ट्वेंटी सिक्स बाई टू। देखो ना कितना आसान हो गया, फोर्टीन आंसर आएगा। क्या आपका आंसर सेम आ रहा है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे लिख देते हैं इसके फर्स्ट पार्ट का आंसर आ गया फोर्टीन। अब आप यहाँ पे देखो, आप इन दोनों को माइनस करो, जस्ट माइनस it. Thirteen में से थ्री या थ्री में से थर्टीन, थ्री में से थर्टीन माइनस करोगे तो आपके पास वैल्यू आएगी माइनस टेन। अब आपको ये माइनस टेन टू पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट करना है, क्योंकि देखो एक बार तो कॉमन डिफरेंस यहाँ पे निकलेगा और एक बार कॉमन डिफरेंस यहाँ पे निकलेगा, तो माइनस टेन को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है। तो माइनस टेन को टू से डिवाइड कर दो, आपका कॉमन डिफरेंस आ गया माइनस का फाइव, सही है जी। और जब आप थर्टीन में से माइनस फाइव करोगे तो एट आएगा, एट में से माइनस फाइव करोगे थ्री आएगा। ओके, समझ गए आप बात, राइट। और अगर आपको ये वाली वैल्यू चाहिए तो आपको इसके अंदर प्लस करना पड़ेगा, तो ये बन जाएगा एटीन। तो इससे इजी तरीका इस क्वेश्चन को करने का हो ही नहीं सकता, है ना भाई, हो ही नहीं सकता। <clears throat> चलिए ट्वेंटी लाइक्स हो गए हैं तो ट्वेंटी फाइव एम्स करिए, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव लाइक करवा दीजिए। नया एम है ट्वेंटी फाइव का, ठीक है जी। इससे इजी तरीका इस क्वेश्चन को करने का नहीं हो सकता, ठीक है। हम एक काम करते हैं, इसका सी वाला पार्ट ना मुझे आप करके बताना। आप अभी एक काम करो, इस नाइन वन बाई टू की जगह पे चेंज करके यहाँ पे लिख दो अपना कितना, आप यहाँ पे लिख दीजिए कितना लिखेंगे आप यहाँ पे, आप यहाँ पे लिखिए टू जीरो ट्वेंटी। अब मुझे बताइए बीच की दो टर्म्स क्या बनेंगी, बताइए बताइए बताइए। देखिए आपको करना क्या है, आपको ट्वेंटी में से फाइव माइनस करने हैं, ट्वेंटी में से फाइव माइनस करेंगे तो फिफ्टीन। अब आपको ये फिफ्टीन देखो कितने पार्ट्स में डिवाइड करना है, एक यहाँ पर है, एक इधर कॉमन डिफरेंस है और एक इधर कॉमन डिफरेंस है, तो थ्री पार्ट्स में डिवाइड करना है। तो फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड कर दो, आपके पास कॉमन डिफरेंस आ गया फाइव। अब फाइव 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 इंक्रीज कर दो, तो फाइव में फाइव प्लस करोगे टेन, टेन में फाइव प्लस करोगे फिफ्टीन, फिफ्टीन में फाइव प्लस करोगे ट्वेंटी, आंसर आपके सामने। ठीक है भाई, आंसर आपके सामने, इतना इजी है ये। अब यहाँ पे देखो इसी तरह सिक्स से लेकर माइनस फोर का कॉमन डिफरेंस चाहिए आपको, माइनस करना है, तो छः में से माइनस करेंगे माइनस का चार, तो अपने पास ये बन जाएगा दस। एकदम सिंपल है ना। अब चेक करो इस दस को कितने पार्ट्स में डिवाइड करना है, तो एक दो तीन, चार और पाँच, फाइव पार्ट्स में डिवाइड करना है। तो टेन को फाइव से डिवाइड कर दो, आपका आंसर आ जाएगा टू। अब इसके अंदर टू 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 आप इंक्रीज कर दो, तो माइनस फोर में प्लस का टू करोगे तो आपके पास बनेगा माइनस टू, माइनस टू में प्लस टू करोगे तो आपके पास आएगा जीरो, जीरो में प्लस टू करोगे तो बनेगा टू, टू में प्लस टू करोगे तो बनेगा फोर। तो ये आपका आंसर है। ठीक है भाई, ओके जी। ट्वेंटी फाइव लाइक्स भी हो गए, ट्वेंटी सिक्स हो गए, क्या बात है यार, वेरी गुड यार, क्या बात है। अगला लाइक्स क्या करते हैं, अगला लाइक्स रखते हैं थर्टी फाइव का, थर्टी फाइव का लाइक्स रखते हैं, ठीक है, थर्टी फाइव का लाइक रखते हैं। वेदांत जी के आंसर गलत आ रहे हैं। वेदांत आप देखो आप कहाँ पे मिस्टेक कर रहे हो, और लाइक्स करने के साथ साथ आप मुझे बताते जाओ भाई आपको क्वेश्चन समझ आ रहा है, क्वेश्चन आपको अंडरस्टैंड हो रहा है, ये बताते जाओ मुझे साथ साथ, <clears throat> फटाफट से बताते जाओ यार। Thank you Rakshit, thank you very much. चलिए वेरी गुड वेरी गुड, फटाफट इसके बाद अब आप मुझे बता दीजिए ई पार्ट का आंसर क्या बनेगा, what is the value of E. Kulwinder ji E part का आंसर बताइए। देखिए आपको माइनस ट्वेंटी टू में से और थर्टी एट में से डिफरेंस फाइंड करना है, तो यहाँ पे डिफरेंस फाइंड कर लो। Minus twenty two minus thirty eight आपके पास से आंसर आएगा माइनस का सिक्सटी। अब चेक करो इसको कितने पार्ट्स में डिवाइड करना है, तो एक पार्ट ये रहा, दूसरा पार्ट ये रहा, तीसरा पार्ट ये रहा, चौथा पार्ट ये रहा। सिक्सटी को आपको फोर पार्ट्स में डिवाइड करना है, सॉरी यहाँ पे माइनस सिक्सटी है, तो माइनस सिक्सटी को फोर पार्ट्स में डिवाइड करेंगे तो आंसर बनेगा माइनस फिफ्टीन। बस वहाँ पे माइनस फिफ्टीन के अकॉर्डिंग आंसर फाइंड कर दो। थर्टी एट में से माइनस फिफ्टीन करेंगे तो कितना बनेगा, ये अपने पास से ट्वेंटी थ्री बनेगा। इसमें से माइनस फिफ्टीन करेंगे तो कितना आएगा अपने पास ये, I think it should be I think it should be eight. Eight में से माइनस फिफ्टीन करेंगे तो कितना आएगा, एट आएगा, कितना आएगा ये एट ही आ रहा है। आठ में से पाँच गए तीन, तीन में से एक गया दो, ठीक है। तेरह में से पाँच आठ, एक में से एक जीरो, ठीक है। आठ में से ये आएगा माइनस का सात, ठीक है भाई। माइनस के साथ में पंद्रह करेंगे बाईस, और यहाँ पे प्लस करेंगे पंद्रह, तो आठ प्लस पाँच तीन और ये पाँच, तो ये आंसर आ गया आपका, ठीक है। फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री के बाद ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री के बाद एट, एट के बाद माइनस का सेवन, ये हमारा आंसर आ गया, राइट। आपने एनसीईआरटी में भी करा होगा इसको, तो मुझे आप एक बार बताओ आपने इसी तरीके से करा था या फिर आप इसके अंदर X Y Z A B C D put किया पुट किया करते थे? एकदम इजी सिंपल है ना, एकदम सिंपल क्वेश्चन। बेटा मेंटी लेंगे कल पक्का, आयुष कल पक्का मेंटी लेंगे। तुम सैटरडे की क्लास में थे नहीं, उसके अंदर मेंटी हुआ था, पता है तुम्हें?
एक्स वाई लेके नहीं करते अनमोल भाई, ऐसे करते हैं एकदम फटाफट फिलिंग द ब्लैंक्स को फटाफट उड़ाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अब। स्वस्तिक जी अगर हमने इसको सिंपल बना दिया तो आप भी हमारे लिए थोड़ा बहुत करिए कुछ, फटाफट से लाइक वाइक शेयर वेयर करा करिए, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 से एमसीक्यू स्टार्ट होते हैं और क्वेश्चन कह रहा है कि आपको थर्टीएथ टर्म बतानी है। You need to find the thirtieth term. Thirtieth term बताने के लिए वेरी वेरी सिंपल, यहाँ पे आप फाइंड कर लो। मैंने आपको अभी कितने सारे क्वेश्चन कराए बेटा। रक्षित चैप्टर नंबर पांच चल रहा है, पांच के बाद छह, छह के बाद सात, कंटिन्यूशन में चलेंगे ना, अगर बीच में जंप करेंगे तो दिक्कत होएगा, है ना। चलो तो फटाफट से फाइंड कर लेते हैं। ए का वैल्यू टेन है और हमारे डी का वैल्यू माइनस थ्री है। हमें चाहिए थर्टी का आंसर, तो A thirty we need to find. A thirty बन जाएगा ए प्लस में twenty nine D. Very simple, A की जगह पे लिखो टेन, टेन में प्लस करो twenty nine multiply minus three, answer आपके नेगेटिव आएंगे। नेगेटिव आने का मतलब है ऑप्शन ए गलत है और ऑप्शन बी गलत है। तो ये बनेगा आपके पास टेन, थ्री इंटू टू करेंगे सिक्स और ट्वेंटी सेवन, यह आएगा आपके पास एट्टी सेवन, तो माइनस एट्टी सेवन यानी कि आपका आंसर आएगा minus seventy seven, right. You will get minus seventy seven यानी कि option C. Very very good, आपका आंसर एकदम सही आ रहा है। Minus seven is correct answer. Lavkush एकदम सही आंसर है आपका। फोर्टीन्थ का बी पार्ट, हमें इसके अंदर इलेवेंथ इलेवेंथ टर्म बतानी है। We need to find the eleventh term. तो देखो यहाँ पे जरा आप लोग, ए की वैल्यू है अपने पास माइनस थ्री और डी की वैल्यू है अपने पास minus one by two minus of minus three. बस इस बात का ध्यान रखना वरना पेपर में गलत हो जाएगा, ठीक है भाई। चलिए तो यहाँ पर ये बन जाएगा अपने पास minus one by two plus three, three में माइनस वन बाई टू करेंगे तो कितना बनेगा, three into two six, six minus one यानी कि five by two, it will become five by two, okay right. बेटा आपका कुछ डाउट है, आप लोगे ट्रिगो का? नहीं बेटा मैं नहीं लूंगा रक्षित, मैं नहीं लूंगा ब्रो। हमारे कॉमन डिफरेंस का वैल्यू फाइव बाई टू है, हमें बताना है A eleven, so A eleven is equal to A plus में टेन डी। तो ए की जगह पे आप लिखिए माइनस थ्री, माइनस थ्री में प्लस करिए ten multiply five by two, two से टेन कट करिए फाइव पे, आपका आंसर आएगा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू यानी कि ऑप्शन नंबर बी। सही है भाई जशन, बहुत बढ़िया लगता है जब आप इस तरह से आंसर देते रहते हैं ना, एकदम मजेदार मजा आ जाता है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। मानसी जी का भी आंसर सही है, वेरी वेरी गुड, यानी कि आपको बातें समझ आ रही हैं, है ना। चलिए फोर्टीन का सी पार्ट करिए, फोर्टीन का सी पार्ट करिए Swastik ji, very very good, बहुत बढ़िया। फटाफट से इसका आंसर बता दें।
फटाफट से बताएं। देखिए आप इसके अंदर देखिए n की जगह पर आपको सेवन पुट करना है। जब आप यहाँ पे सेवन पुट करोगे तो बन जाएगा ए सेवन, तो ए सेवन की वैल्यू फोर है, ए सेवन का मतलब है ए प्लस में सिक्स डी, इसकी वैल्यू फोर है, ठीक है। कॉमन डिफरेंस की वैल्यू है अपने पास माइनस फोर, तो ए सिक्स को माइनस फोर से मल्टीप्लाई कर दो यहाँ पर। कितना इजी क्वेश्चन है, कितना लड्डू क्वेश्चन है। तो a minus twenty four is equal to four, आप लिख सकते हैं ए की वैल्यू आ गई ट्वेंटी एट और ट्वेंटी एट है ऑप्शन नंबर डी में, ठीक है भाई, ए की वैल्यू है ऑप्शन नंबर डी में, एकदम सिंपल है, है ना। ओके चलिए, वेरी वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, डी पार्ट करिए। अरे देखो कितना आसान क्वेश्चन है, मैंने आपको अभी करवाया इसको कैसे सॉल्व करते हैं। स्वस्तिक जी फटाफट उड़ा दो इस क्वेश्चन को, अब फटाफट स्पीड में उड़ा दो इसको। ये चैप्टर ही लड्डू है ना सर, बेटा सारे चैप्टर ही लड्डू हैं, every chapter is laddu chapter. श्लोक फटाफट सॉल्व कर दो इसको। देखो मिडल टर्म क्या है, हम यहाँ पे लिख देते हैं, ये फर्स्ट है, ये अपने पास सेकंड है और ये अपने पास थर्ड है। मैंने आपको बताया ना, आपको लिखना है b is equal to a plus में c by two, तो b का मतलब है three y plus five, three y plus five is equal to a की वैल्यू है अपने पास थ्री वाई माइनस वन, इसमें ऐड करना है फाइव वाई प्लस वन और इसको आपको डिवाइड करना है टू से, minus one plus one cancel हुआ, आपके पास आंसर बना three y plus five is equal to eight y by two का मतलब है फोर वाई, आप कह सकते हैं वाई का आंसर आ गया फाइव। देखो सीबीएसई इस तरह के क्वेश्चन आपको स्टैंडर्ड मैथ्स में देगी और आप देख सकते हैं दो हज़ार चौदह का क्वेश्चन है ये। क्या आपको इसमें कोई दिक्कत तकलीफ है? कर लोगे ना सोल्व आप इस तरह के क्वेश्चन, एकदम सिंपल है ना, बिल्कुल लव कुछ लड्डू चैप्टर हैं सारे बेटा। वेदांत पॉसिबल नहीं है। <clears throat> ई पार्ट सोल्व करते हैं, हमें बताना है। देखो क्वेश्चन भी क्या कैसे छांट छांट के देता है सीबीएसई, जिस बच्चे को अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी वो क्वेश्चन छोड़ ही देगा। आपको बताना है ये जो लिस्ट ऑफ नंबर्स हैं, ये लिस्ट ऑफ नंबर्स क्या है, किस तरह के नंबर्स हैं। अगर ये एपी हैं तो बताओ इसका कॉमन डिफरेंस क्या है, अगर एपी नहीं है तो ऑप्शन नंबर डी पे टिक कर दो, राइट। तो चेक करते हैं क्या ये एपी है। आप यहाँ पे इन दोनों का डिफरेंस चेक करेंगे तो बन जाएगा ये माइनस का कितना बनेगा, ये प्लस का फोर बनेगा ये, ठीक है। यहाँ पर अगर डिफरेंस चेक करेंगे तो यहाँ पर भी ये प्लस का फोर बनेगा और यहाँ पे चेक करेंगे तो ये भी प्लस का फोर बनेगा। तो ये तो पक्का हो गया ये एपी है, this is the AP. AP के साथ में कॉमन डिफरेंस है अपने पास प्लस का फोर, तो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है भाई Jashan, very good very good very very good, सबका आंसर एकदम सही आ रहा है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। कुलविंदर, रक्षित, आयुष, राहुल, सबका आंसर सही है, वेरी गुड।
नाउ क्वेश्चन नंबर इसका एफ पार्ट करेंगे। अब दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, जानते हैं क्यों? This is very important because इसके अंदर लिखा हुआ है फ्रॉम द लास्ट पार्ट, आपको लास्ट टर्म से बतानी है, ये इसके अंदर वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड है। इलेवेंथ टर्म बतानी है लास्ट वाले से, तो आप इसका फॉर्मूला लिखिए L minus N minus one multiply D. L का मतलब है लास्ट टर्म, लास्ट टर्म का मतलब है माइनस सिक्सटी टू, इसमें माइनस करिए एन, एन यानी कि eleven, eleven minus one, common difference की वैल्यू आपको है यहाँ पर माइनस थ्री, तो आपके पास आंसर बनेगा minus sixty two minus ten multiply minus three. आप इसको लिख सकते हैं माइनस सिक्सटी टू प्लस में थर्टी, यानी कि आपका आंसर आ गया minus thirty two, option number B. This is the correct answer. ये ध्यान रखिएगा, आपको जो टर्म्स फाइंड करने के लिए आती है, मैं यहाँ पे चार्ट बना रहा हूँ, आप इस चार्ट का स्क्रीनशॉट ले लेना। आपको जो टर्म्स फाइंड करने के लिए आती हैं वो दो तरीके से पूछी जाती हैं, या तो वो पूछते हैं फ्रॉम बिगिनिंग, ठीक है भाई, यहाँ वो पूछेंगे आपसे लास्ट से। तो बिगिनिंग का तो फॉर्मूला आप जानते हैं, ए प्लस में n minus one multiply D. ये बिगिनिंग से होता है क्योंकि स्टार्टिंग से हम आगे जा रहे हैं तो प्लस करना होता है। लास्ट से फाइंड करना है तो एल माइनस कर दो, बाकी सब सेम रहने दो। लास्ट में से माइनस करना, लास्ट में से इस तरफ आना है तो लास्ट में से इस तरफ आएंगे माइनस करेंगे, फर्स्ट टर्म से इस तरफ जाएंगे तो प्लस करेंगे। ओके ठीक है बेटा, चलिए वेरी गुड। एल यानी कि बेटा last term, L is called the last term. लिख दिया मैंने, चार्ट बना दिया, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। Okay, B option is correct option, very good. नहीं बेटा, हम सिर्फ मैथ्स ही पढ़ाते हैं। अब इसका जी पार्ट करते हैं। <clears throat> इसका जी पार्ट का आंसर बताइए। जी पार्ट का आंसर मेरे हिसाब से ये वाला पेपर में आएगा नहीं भाई, जी वाला पार्ट तो फालतू क्वेश्चन है, थ्योरी क्वेश्चन मैथ्स में नहीं आता, ये वाला रहने देते हैं। <clears throat> एच पार्ट बताइए, एच पार्ट का आंसर बताइए। What is the common difference, आपको कॉमन डिफरेंस बताना है क्या होगा। टेल मी फटाफट से कॉमन डिफरेंस। <clears throat> कॉमन डिफरेंस बताइए क्या होगा कॉमन डिफरेंस। देखिए कैसे सोल्व करेंगे इसको। ए एटीन, ए एटीन का मतलब है आप इसको लिखेंगे ए प्लस में सेवनटीन डी, ए फोर्टीन आप इसको लिखेंगे ए प्लस में थर्टीन डी, राइट। बीच में माइनस है तो यहाँ पे माइनस और इसके साथ ब्रैकेट इक्वल टू में थर्टी टू। गेमिंग जी का आंसर आ रहा है, देखते हैं गेमिंग आपका सही है गलत है। ये बनेगा अपने पास ए प्लस में seventeen D minus A minus thirteen D, इसका आंसर आएगा थर्टी टू। ए और ए तो कैंसिल हो गया, आपके पास आया four D is equal to thirty two, यानी कि आप कह सकते हैं D is equal to eight. D की वैल्यू एट बनेगी बेटा, एट का मतलब है ऑप्शन नंबर ए। क्या आंसर आएगा? ऑप्शन नंबर ए आएगा। ठीक है बेटा, ऑप्शन नंबर ए आएगा।
बिल्कुल बेटा वहां पे ए इलेवन नहीं लिखेंगे, इलेवन फ्रॉम लास्ट टर्म लिखेंगे Lavkush, eleventh term from last लिखेंगे, बाकी सब सही है। ठीक है भाई, चलो इस वाले क्वेश्चन को ना आप एक लाइन में भी कर सकते थे, आप बस यहाँ पे ऐसा लिख देते कि देखो इन दोनों इन इन टर्म्स के बीच का डिफरेंस कितना है, इन टर्म्स के बीच का डिफरेंस कितना है, चार है, तो चार डी बराबर बत्तीस, सीधा आंसर आता डी बराबर एट, दो लाइन में खत्म हो जाता ये क्वेश्चन। ठीक है भाई, दो लाइन में ये एकदम खत्म हो जाता। ओके, इस तरह से भी आप इसको कर सकते थे। चलिए गेमिंग जी आगे बढ़ते हैं अब, या मैं आपका एक छोटा सा टेस्ट लेता हूँ, मुझे आप बताओ जरा, अगर आपके पेपर में पूछा जाए ए ट्वेंटी में से ए टेन माइनस करोगे तो आपका आंसर बनेगा फोर्टी, तो मुझे बताओ जरा कॉमन डिफरेंस कितना है, फटाफट बताओ कॉमन डिफरेंस बताओ अनमोल, फटाफट से कॉमन डिफरेंस बताओ इसका। मैं आपको ऑप्शन दे रहा हूँ, ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर आना चाहिए कितना, फोर, ऑप्शन नंबर बी आपका आना चाहिए minus four, option number C minus का टू और ऑप्शन नंबर डी प्लस का टू। बताइए आंसर क्या आएगा, बताइए आंसर क्या आएगा। Very good, four answer is correct option. आपने कैसे फाइंड करा, देखो इन दोनों को माइनस करो खटाखट एकदम, इसको माइनस करोगे तो बनेगा टेन, टेन डी की वैल्यू बनेगी फोर्टी, जीरो जीरो कैंसिल, डी की वैल्यू फोर आ गई। बताओ ऐसे करा था या आपने इसको इस तरह से इतना लंबा चौड़ा लिख के करा था, बताओ भाई। बेटा मैथ्स का रिवीजन ही करवा रहे हैं हम, सोम शुक्ला, अभिषेक शुक्ला, आंसर टेन नहीं आएगा, आंसर फोर आएगा, आंसर इज फोर। ठीक है भाई, चलिए मैच द कॉलम के क्वेश्चन करने हैं हमें अब शॉर्टकट से। वेरी गुड बेटा, शॉर्टकट सिर्फ एक नंबर के क्वेश्चन में अप्लाई करना, right, okay, very good Kulwinder ji, very good, बहुत बढ़िया। शॉर्टकट से, शॉर्टकट सबको पसंद आते हैं, बहुत इजी होते हैं लगाने में अगर आपको ध्यान रह जाए। चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं अब। ए की वैल्यू माइनस एटीन है, एन की वैल्यू डी है और डी की वैल्यू टू है, तो हमें बताना है ए एन क्या बनेगा, सोल्व करना पड़ेगा। एन की वैल्यू टेन कह रहा है यानी कि ए टेन, ए टेन का मतलब है आंसर बनेगा ए प्लस में नाइन डी। ठीक है, ए की वैल्यू कह रहा है माइनस एटीन है, माइनस एटीन में प्लस करेंगे नाइन मल्टीप्लाई टू। बताओ मजाक कर रहा है क्वेश्चन तो यार, क्वेश्चन हमारे साथ मजाक कर रहा है। नाइन इंटू टू करेंगे एटीन, माइनस करेंगे जीरो, तो आंसर आएगा ये वाला। यहाँ पे लिख देंगे बी का आंसर है ए। ठीक है भाई, ओके। चलिए फिर देखो इसके बी वाले पार्ट का आंसर तो मुझे आप बता दो, अगर A B C A P में है तो बताओ इसका आंसर क्या बनेगा। अभिषेक शुक्ला, अभी बताया था ना मैंने, इसका आंसर क्या बनेगा, ए प्लस में सी बाई टू बनेगा। तो ए प्लस में सी बाई टू को अर्थमेटिक मीन कहते हैं, तो ये वाला जो बी वाला ऑप्शन है वो इससे मैच होगा, यहाँ पे आएगा ऑप्शन नंबर बी।
ठीक है भाई, एकदम correct, very good very good, बहुत बढ़िया। फिर देखो कह रहा है अगर टू फोर सिक्स एपी में है, अगर टू फोर सिक्स एपी में है तो क्या फोर एट ट्वेल्व किस में होंगे? फोर एट ट्वेल्व भी एपी में होंगे यार। इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी, करेक्ट। इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सी वाला ई के साथ जाएगा। फिर यहाँ पे बताना है ए टेन। देखो कितना लड्डू क्वेश्चन है। आज की क्लास का पहला क्वेश्चन मैंने आपको कराया था, डायरेक्ट आपको एन की जगह पे टेन पुट करना है। तो टेन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, इस वाले पार्ट की बात कर रहा हूं मैं, टेन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टी, फिफ्टी में से नाइन माइनस करेंगे फोर्टी वन, यानी कि यहाँ पे आएगा ऑप्शन नंबर डी। ओके बेटा, वेरी गुड गेमिंग, बहुत बढ़िया, शिट्टी गेमिंग बहुत बढ़िया। फिर कहता है ऑप्शन नंबर ई में डी की वैल्यू है माइनस टू, एन की वैल्यू है फाइव, अच्छा, और ए एन की वैल्यू है जीरो। तो यहाँ पे आप लिख दो एन का मतलब है फाइव, तो ये कह रहा है ए फाइव की वैल्यू जीरो है, इसका मतलब ए प्लस में फोर डी की वैल्यू जीरो है, इसका मतलब ए की value four negative of four D है, यानी कि A is equal to minus four multiply by minus two है, यानी कि ए की वैल्यू एट है। वैसे तो ई पार्ट को सोल्व करने की जरूरत नहीं थी, हम चार पार्ट सोल्व कर चुके हैं, इसका ऑटोमेटिक आंसर बन जाता है ये वाला। तो मैच द कॉलम हमारे खत्म हो गए, एकदम इजी क्वेश्चन है ये सारे, है ना, एकदम इजी क्वेश्चन है। नहीं बेटा उत्कर्ष, आज उत्कर्ष भाई लेट हो गया क्लास में, ऐसा कैसे हो सकता है उत्कर्ष, क्या कर रहे हो bro, what are you doing bro. चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ट्रू फॉल्स बताने हैं आपको। सर उत्कर्ष का डुप्लीकेट केम, अच्छा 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 ओके, तो हम शुक्ला राजीव सर लेंगे आज। अच्छा उत्कर्ष का इंग्लिश क्लास रहता है, चलिए कोई बात नहीं, अब आप इसको आंसर करिए, इस क्वेश्चन का आंसर करिए। आपको बताना है क्या थ्री जीरो वन इस एपी का कोई टर्म है, क्या थ्री जीरो वन इस एपी का कोई टर्म है, यानी कि आपको इस क्वेश्चन के अंदर इस थ्री जीरो वन को लास्ट टर्म एज्यूम कर लेना है। यहाँ पे लिखिए ऑप्शन नंबर ए करने जा रहे हैं, ऑप्शन नंबर ए में लास्ट टर्म यानी कि ए एन की वैल्यू है तीन सौ एक। यहाँ पे इसको अब एन की वैल्यू फाइंड करो। अभिषेक शुक्ला आज मेंटी नहीं है, कल मेंटी होगा। चलो यहाँ पे लिखो इसको, ए प्लस में n minus one multiply by d is equal to में आएगा आपके पास थ्री जीरो वन। ए की वैल्यू है फाइव, तो फाइव प्लस में n minus one multiply common difference की वैल्यू है six is equal to three zero one. आप इसको लिख सकते हो सिक्स इंटू में n minus one is equal to पाँच, यहाँ पे जाके माइनस होगा तो बन जाएगा ये टू नाइन्टी सिक्स, राइट। आप लिख सकते हैं n minus one is equal to two ninety six divided by six. अब आप लोग मुझे फटाफट ये बता दो, क्या ये कंप्लीटली डिवाइड होता है, क्या ये नंबर कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है?
<clears throat> नहीं हो रहा ना, this is not completely divisible, क्योंकि अगर हम 296 को 6 से डिवाइड करेंगे तो ये कंप्लीटली डिवाइड नहीं हो रहा। सबसे पहले जाएगा सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, इसमें से माइनस करेंगे तो अब सॉरी सिक्स फोर जा, हाँ ठीक है, ये आएगा अपने पास 56, 56 से छोटा नंबर 6 के टेबल तो आता ही नहीं है, तो आंसर आएगा ये फॉल्स है, दिस इज फॉल्स। ठीक है अभी दिस इज फॉल्स। इसके बाद बताइए इसका बी पार्ट का आंसर। बी पार्ट मैंने आपको अभी शॉर्टकट में बताया था, बी पार्ट का आंसर मैंने आपको अभी शॉर्टकट करवाया था। देखो एम एथ टर्म और एन एथ टर्म अगर एपी की है तो इसकी कॉमन डिफरेंस क्या होएगी, इसकी कॉमन डिफरेंस क्या होगी, हम डायरेक्ट इन दोनों को माइनस करते हैं ना, अभी मैंने आपको बताया था m minus one multiply d, तो आंसर इसका एकदम सही है, यानी कि जो इसका ये बी वाला पार्ट है ये एकदम ट्रू है। अगर आप इसको सोल्व करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं, हमें ए एम में से माइनस करना है ए एन, तो ये आपके पास इस तरह से आएगा, ए प्लस में m minus one multiply d, इसमें माइनस करना है आपको a plus a plus n minus one multiply d, है ना। तो देखो क्या बनेगा ये आपके पास, a plus a plus m minus one multiply d, minus को अंदर शिफ्ट कर दो तो माइनस ए प्लस में, सॉरी प्लस में नहीं, यहाँ पे माइनस आएगा, minus n minus one multiply d, a और ए कैंसिल हो गया, ये बन गया m minus one multiply d minus में n minus one multiply d, d और डी को कॉमन ले लो तो आपके पास आएगा m माइनस वन, यहाँ पे है ये m minus one minus n plus one, minus one plus one cancel, तो आंसर बना d multiply by m minus n। तो चार लाइनें सोल्व करने के बाद भी हमारा आंसर क्या बना, ट्रू बना, तो हमारा आंसर आ गया ट्रू। ठीक है बेटा, ओके। चलिए सी वाले पार्ट का क्वेश्चन कह रहा है क्या ये एपी है, इज दिस द एपी, क्या आपको ये एपी नजर आ रही है? देखो यहाँ पे अगर टू से फाइव पे जाएंगे तो अपने को थ्री प्लस करना पड़ेगा, फाइव से नाइन पे जाएंगे तो फोर प्लस करना पड़ेगा, थ्री और फोर इक्वल नहीं होते तो ये वाला फॉल्स हो गया, दिस इज नॉट एपी, क्योंकि इसका कॉमन डिफरेंस इक्वल नहीं है। अभिषेक शुक्ला कह रहे हैं कि सर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करवाओ। बेटा एक दिन प्रीवियस ईयर होता है और एक दिन सपोर्ट होता है, आज सपोर्ट हुआ है, कल प्रीवियस ईयर होगा। ओके चलिए अब आप मुझे बताइए क्या फर्स्ट ट्वेंटी नेचुरल नंबर्स का जो सम है वो फोर हंड्रेड टेन होगा? देखो इसका फॉर्मूला होता है n इंटू में n plus one by two, n की जगह पे ट्वेंटी है तो twenty multiply twenty one divided by two, तो आपका आंसर आएगा दो सौ दस। क्वेश्चन क्या रहा है, आंसर आना चाहिए चार सौ दस, तो इसका आंसर क्या बन जाएगा, फॉल्स बन जाएगा, दिस इज ऑल्सो फॉल्स। ठीक है भाई, this is false. Okay right, श्लोक का आंसर सही है, डी फॉल्स है। यस अनमोल बिल्कुल लेते हैं।
चलिए ई पार्ट का आंसर कहता है एनथ टर्म ऑफ एपी। अगर हम इस एपी की एनथ टर्म फाइंड करें और अगर हम इस एपी की एनथ टर्म फाइंड करें तो क्या वो सेम आएगी? इसको थोड़ा सोल्व करना पड़ेगा, तो मैं थोड़ा स्क्रीन क्लियर करता हूं ताकि सोल्व कर सकें। देखिए जी, इसका ई वाला पार्ट क्या कह रहा है, ई वाला पार्ट कह रहा है पहले आप इसका एनथ टर्म बताओ क्या है। तो यहाँ पे लिखो आप, आपके ए की वैल्यू फाइव है और आपके डी की वैल्यू भी फाइव है, राइट। आप यहाँ पे निकालो A N is equal to A plus में N minus one multiply D, यानी कि फाइव प्लस में N minus one multiply five. आपके पास आंसर आ गया फाइव प्लस में फाइव एन माइनस फाइव, यानी कि टोटल मिला के फाइव एन। ठीक है जी, इसकी एन टर्म है फाइव एन और इसकी एन टर्म फाइंड करो। यहाँ पे ए की वैल्यू है फिफ्टीन और आपके डी की वैल्यू है, देखो कितना माइनस करने पे आएगा, पंद्रह आएगा, डी की वैल्यू भी पंद्रह है। तो यहाँ पे बनेगा A N is equal to A plus में N minus one multiply D. A की जगह पे फिफ्टीन, फिफ्टीन में प्लस करेंगे एन माइनस वन और कॉमन डिफरेंस की जगह पे फिफ्टीन, तो आपके पास आंसर बनेगा फिफ्टीन प्लस में फिफ्टीन एन माइनस फिफ्टीन। आप कह सकते हैं आंसर बनेगा फिफ्टीन एन। तो फाइव एन और फिफ्टीन एन इक्वल नहीं होते, दिस इज नॉट सेम, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है सेम होना चाहिए, तो लिख देंगे कि भैया ये भी फॉल्स है, दिस इज ऑल्सो फॉल्स। क्या आप क्वेश्चन समझ गए? <clears throat> चलिए जी, आप सभी का बहुत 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 दिल से थैंक यू हमारे लाइक्स एम को कंप्लीट करवाने के लिए, सेशन को ज्वाइन करने के लिए। अगर आप में से कोई भी हमारे चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे।